राच्छी से जुड़े रहने के लिए सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकेन पे क्लिक कीजिए अ दुड़े के लिए सुझा और बेल आइकेन पना दोने उ्ज़े हैं तूच दाता, तूविधाता, तूच आशा गणेशा, क्रुपा सिंधु, दिन बंधु, गुणा धेशा गणेशा तूच दाता, तूविधाता, तूच आशा गणेशा, क्रुपा सिंधु, दिन बंधु, गुणा धेशा गणेशा तुझे आचर्णा सेता, तूच आचर्णा सेता, तूच आठाई मनहरा होहीच आता मनेशा तूच दाता, तूविधाता, तूच आशा गणेशा, क्रुपा सिंधु, दिन बंधु, गुणा धेशा गणेशा भवसागरहाने इतरुने तूच गिरिजा तलया हो तुझा प्रुपेने विश्वे चाले, नेदु खाला मिलया हो शर्ण तुलामी थेगजवदना देवातु सर्वेशा नियति माची अणते एथे, विरते अवधी निराशा क्रुपा सिंधु, दिन बंधु, गुणा धेशा गणेशा तुझी आचर नासी एता, ते दुख मिनाशे अनंता तुझा थाई मलहरा हो इच आतामनीशा क्रुपा सिंधु, दूच आशा गणेशा क्रुपा सिंधु, दिन बंधु, दुणा धीशा गणेशा सुझी अगर ये कल की मिटिंग सक्सेस्फुल होगी तो शायद हमें अगले वीक जर्वनी जाना बड़ेगा सब, सिद्र, I am busy सुझी हाँ वो त्यागी साब को जरू फों कर लेना और जिती पॉलिटिकर पार्टिशन को डिवेट के लिए बुला लेना ओकी सार से तुम गही नहीं तक सार आज घर जाना जल्दी जाना है मेरी बिल्डिंग में गनपदी बैट रहे उनकी पूजा है तो ठीक है आकाश की स्टोरी कंप्लीट कर दो उसके बाद चले जाओ भाई आकाश आकाश जी डाड क्या है ये क्या है अब घंटू चन मैं दिन रहा देख कर रहा हूँ तेरे वास्ते पैसा कमारो तेरे वास्ते और तू शाम को साथ बज़े उस दो टके की लॉड़िया के साथ भागने कप्ला नहीं कर रहे डाड मैं पूजो से प्यार करता हूँ डाड अब मैं प्यार क्या ते ले ने बेटा देख इदरा प्यार व्यार कुछ नहीं होता ये लड़किया ना बेफ़कूफ बनाती है चल मैं तुझे दिखाता हूँ तेरे वास्ते क्या-क्या रखा है हमने चल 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 आज़ा ये देख पूरे एक करोड एक करोड रुपे रखे हैं तेरे वास्ते सोचना था कि विरादरी के एक लड़की के साथ तेरी शादी होगी तो ये सब तुझे दे दूँगा लेकिन एक बात याद रख अगर तुने पूजा से शादी की तो ये पैसे ये घर, गाड़ी, सब भूल जाना अब पता तुझे पूजा चाहिए या पैसा डाट प्राक्टिकली देखे तो पैसा जादा अच्छा है तो मुझे पूजा नहीं पैसा मंजूर है शाबाश बेटा शाबाश आज तुने साबित कर दिया तु मेरा ही बेटा है आजा, गरे लग जा मेरा बच्चा देखा तेरा जलवा देखा तेरा प्यार तेरा इमोशनल अत्याचार प्यार की कस्मे खाने वाले प्रेमी जोडे किस तरा से अपने रंग बदलते है कभी तो लालच के शिकार होते है तो कभी अपने माबाप के इमोशनल अत्याचार से बेजार होते है प्रसित कमाल कर दिया यार कमाल यार लिखा है तूने आपने इस कलम की धार को यूँ ही बनाए रखना मेरे दोस्ट वैसे एक बात बता किस ब्लेड से छीलता है अपनी पैंसल को चल रहे भवानी तूनी सुदरेगा हाई कहा है तो आज जल्दी आने के लिए कहा था ना तुझे हाँ बस अभी निकल रहो बाबा आगे क्या अब वो कहाएंगे उनका कोर्ट मैटर है फोन भी नहीं उठाएंगे आज वो ठीक है आई मैं अभी ओफिस से निकल रहा हूँ जल्दी आना हाँ यार ओनर मेरा फोन बार बार बज़रा है आधे गंडे से बज़रा है मैं जानता हूँ ये मेरी बीवी का फोन है हमारे घर में गणेश पूजा है आज और मेरी बीवी पूजा का थाल ये मेरा इंतसार कर है लेकिन मैं यहां खड़ा हूँ आपके सामने क्यों क्यों साथे क्यों कि मेरा काम ही मेरी पूजा है और अरे क्या वाँ वाँ मुशायरा चल रहा है क्या इदर डूंट गेट इमोशनल साथे बिंदू की बात करो सर बिंदू के डांसेज और अक्टिंग के बारे में बात में भी बात हो सकती है मेरी आप से गुजारिश है कि केस पे फोकस किया जाए इस वन्द साथे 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 बिंदू की बात करो याने पॉइंट की बात करो जस्ट कम टूदि पॉइंट ओ तो बिंदू पे आते हैं मेरा मतब है पॉइंट पे आते हैं आप मुझे ये बताईए कि इस जबाने में लोगों को सबसे ज्यादा करप क्या करता है इंटरनेट? नहीं मोबाइल? नहीं अगर आज के बच्चों को सबसे ज्यादा करप करता है तो वो है अशलील सहित्य आवारा पडोसन जवारी का फुचाल अंटी हसीना अंटी हसीना ऐसी अशलील किताबे पढ़ता है ये आत्मी जिस उम्र में ग्यान और भक्ति की किताबे पढ़नी चाहिए उस उम्र में मस्तराम की किताबे पढ़ रहा है ये आदमी अब आप भी बताईए कि ऐसे गिरे हुए इंसान के साथ बना एक मासूम आरत कैसे रह सकती अब्जेक्शन मेलोड मेरे मुअक्किल पे बे बुन्याद इल्जाम लगाय जा रहा है एक बार मान भी लिया जाए कि गुलगुले इस तरह की किताबे पढ़ता है पर उसका इस के से क्या तालुक है तालुक है यार ओनर अब आप ही सोचिये कि जो इंसान इतना गिर सकता है अश्लील साहित्य पढ़ता है वो घर में बीवी के होने के बावजूद पहार रंगरलिया मना सकता है यार ओनर मिलोड मैं चाहता हूँ कि किसी भी नतीजे पे पहुँचने से पहले या अदालत इस केस के हर पहलू पर गौर करे हाँ सबूतों की अच्छी तरह से जाच करने और केस के हर पहलू पर रोश्णी डालने के लिए अदालत को थोड़ा वक्त चाहिए और अदालत पुलिस को यह हुक्म देती है कि फॉरन गुलगुले के घर छापा मारकर और भी जितनी इस तरह की किताबें वो सब जब्त कर ली जाए और जब्त करके सीधी मेरे पास लाई जाए मैं उन्हें अच्छी तरह से पढ़ूंगा मतलब अच्छी तरह से जाच परताल करूंगा तब तक के लिए यादालत बर्खास की जाती है तैंक्यू यादा आप बाहर जाएगे कुंग्रेचुलेशन सर तैंक्यू सतेश लगता है इस बार आपकी सिल्वर जुबिली होई जाएगी नहीं नहीं सतेश सिल्वर जुबिली होने में अभी एक और केस चाहिए अभी तक तो ये सिर्फ 24 वा डाइवर्स केस है हाँ भाई हाँ आराओ आराओ ग्यानगुरू मेरे कोलेज में एक लड़की है मैं इश्कदारियां फिल्म का गाना उसे डेडिकेट करना चाहता हूं भाई प्यार में पड़ी साशिक की फर्माइश को बला मैं कैसे एक बात बता सिड ये पटिल का प्रोब्लिम के है जब भ जोर वो हमेशा बिजी रहता है तु ग्यानगुरू का प्रोग्राम सुनना ये लोग भी नहीं है दो दुन का प्यार थोड़ी सी तक्रार फिर हो जाएगी पूजा किसी और पप्पू की पीuld साथ कि अपको अक fear प्यान ये फैलोट में जिखता नहीं ये वकील is the dagle or specialist. कया बात करते साब आप डावर्ज करते हैं सपिर में आstrong हमारे तो मेले से परिशान गाड़ी को आज ही खराब होना था साब हम जैसे गरीब का दर्द आप जैसा लोग नहीं समझेगा तो कौन समझेगा साब अच्छा बता क्या प्रॉब्लम है तेरा साब मेरी बीबी ना छोटी छोटी बात पर लड़ाई करती रहती है जगड़ा करती रहती है अब देखो न साब हर बात पर इतना खुश रखता हूं उसको बेलन लेके ऐसे ऐसे जगा मारती है साब आपको मैं दिखा था पब्लिक प पसंद तभी तो फस गया हूं न साब मारू के एक कान के नीचे आरे माबाप की पसंद पर उंगली उठाता है नसीब वाला है तू चो माबाप ने तुझे एक अच्छी लड़की पसंद करके दियोगी या रोग दे या रोग दे काड़ी देखो यह साथे हैं ना सिर्फ लव मैरिजिस का डिवर्स करवाता है एरेज मैरेज का नहीं आई हीट लव मैरिजिस यह ले और कीप दचेंज मुझे लव मैरिजी से सक्त नफ्रत है काड़ अप शौनकी यह जडर मेरिदेव च्छी आई इसनुर्ट सिर्फ लव मैरिज आपिए नुर्वी फुल्वी प्रेम रूपाशयाची सर्वां की सुंधर अटिशे युदूराची कंध की जलके माल मुर्ता पहड़ाची जये देव जय देव मंगल मूर्ती जर्शन, मत्रे मन, कामन, पूर्ती, जरेवजे देव रत्नाख अचिता पराट, जर्दाूरी, कुमरा चंद नाचि उठी, कुंत शरा देवए गह देजलेगे, थेश्वाइड अचित अचिति, जर्डा मुद्धा, वरा वाँ वाँ मी वर्जोन पोहेच तैरी करते हैं अरे थाम थाम गर्व स्वाती बेटा बहुत दिनों से आपका गाना नहीं सुना तो आज एक भजन सुना दीजी स्वाती अगा मन आगा ते सांता है तने उड़ा नहीं पापा मैं आता अरे मेरे लिए ने तो कुछ नहीं सिट के लिए सुना दीजी मैं आई के साथ पोहा बनाती हूँ चल आई चल लासली मैं भी जाता हूँ ये लो लाड़करणी मुझे लगता है अब हम इन दोनों की शादी के बारे में कुछ सोचना चाहिए साथे तुम तो जानते हो जब से स्वाती की मा गुजर गई है तब से मैने ही उसको मा और बाप दोनों का प्यार दिया है अब वो बड़ी हो चुकी है खुद के फेसले खुद करती है लेटर डिसाइड आई डोंट माइन जानता हूँ आउँ चलो आई मंगेश भाव चलो कॉल कैसी है आई कैसी है आई परसो फोन नहीं किया तुने आई की याद नहीं आती ना याद तो बहुत आती है आपकी आई पर क्या करूँ काम में इतना बिजी रहता हूँ कि पता ही नहीं चलता जैनिफर कैसी है जैनिफर आई जैनिफर बहुत अच्छी है लो आपसे बात करना चाहती है हालो आई कशिया इस अरे योर स्पिकिंग मराथी आई रेली इंप्रेस्ट हा आई आई लाव यू लाव यू लाव यू बिटा आई गणपती बापा मोर्या अरे वा मोर्या मोर्या गणपती बापा मोर्या हेलो आँ हाँ मंगेश एक मिनीट अ स्वाती ला बोलाएज़ बोई बोई हेलो मंगेश भाव हाँ स्वाती क्याल चाल सब बढ़िया आप मुमबई कब आ रहा है सून ब़़िसून नेक्स टाइम मुंबई आएंगे तो हमारे घर पर पक्का आना है पक्का स्वाती, मैं जब भी मुंबई आऊंगा तुमारे पास जरूर आऊंगा जी, एक मिनेट ओके जादा, फोन रखता हूं आई, ये बाबा क्या बार बार स्वाती को लेके पीछे पड़े रहते हैं मेरे क्यों, तुझे ने पसंद स्वाती स्वाती अच्छी लड़की है आई, लेकिन मैं उसको उस नजर से नहीं देखता तो तुझे कैसे लड़की चाहिए रहे? मुझे, मुझे तो ऐसी लड़की चाहिए, जो धमाका हो जो कर्ट सॉन ली थपड़ धमाका, नरा तो इल सांगला धमाका पिछले चार साल से देख रहा हूं साथे अब बस भी करो ना बुला लो मंगेश को घर पे अरे, अखिर वो भी तो दुमारा बेटा है बेडा था मतला था वो मेरा बेटा था, जब वो सॉफ़वेर इंजिनियर बना मैं खुद गया था, पुरे कोट में पेड़े बाड़ते फिरता था मैं, खुश था तब वो मेरा बेटा था तो लेकिन उस लड़की के साथ उसने जब शादी करने का फैसला किया तब से वो उसका पती हो गया वो वो, क्या है वो, नाम उसका वो जैनिफर हाँ, वो ही वो ही वो जैनिफर का पती है, वो मेरा बेटा नहीं है ये देख साथे अगर तू गहे तो मैं बात करूँ क्या उससे, हो सकता है, वो मेरी बात मान जा है, लेकिन हम में से किसी को उसके साथ बात करनी ही, क्यों चाहिए, अरे, अरे, उसने सब कुछ किया है अपनी मर्जी से, सौट्वेर इंजिनियर बना, तो पुना में जॉब बिली, तो पुना चला गया, हमें यहाँ चोड़के, वो भी उसकी मर्जी थी, उस जैनिफर के साथ उसने शादी कर ली, वो भी उसकी मर्जी थी, उसके सामने मैंने क्या किया, मैंने अपनी मर्जी का एक किया, उसको घर स अगर वह कुछ भी करता है उससे आप कुछ नहीं कहते और मुझे एडवाईस देते हो वह भी भोलती रहती है मुझे और तू भी बोलता रहता है मैं जिस्थी के मेरी मरज़े के खिलाफ जो कुछ भी किया वह गलत किया वह अपनी गलती मानके अगर वापस आना चाहता है तो मेरे घर के दर्वाजे खुले लेकिन गलती मानके आएगा तो नहीं तो नहीं आज आज किससे लड़के आई है जब इस तेरा पारा चड़ा रहता है कभी ठंड भी रखा कर आज क्या हो गया कैसे ठंड रखूं यह गाड़ी वाले सड़को जागीर समझते सच बोर्डियों ममा एक दिन मिल गए ना सबकी गाड़ियों के टायर पंचर कर दूंगी मैं ओहो बस कर अपनी चूचा पड़ पहले ही मैं अम्रिता को लेकर बड़ी टेंस्टू यार अब क्या हुआ फिर से न मैं दूने डिबांड से 2,000,000 डीयों डीयो ओने मेरे बेटी तना लाट ची बेडियों के बीच में वाज़ गई क्या करूं मुचे समझ यह यह था बैसे तूसे फोन करले ना हा मैं बत करती हूँ, ममा, आपकी आखी क्यों सुजुई ही है, रात बर सोई नहीं आप, तेरे पापा ने सोनी नहीं दिया, हाँ ममा, सु रॉमैंटिक ममा, ओ खाक रॉमैंटिक, गैस बन गई थी, सारी रात नाफ नहीं दो कुछ, मममा, नो रॉमैंस, अरे बहुजी, फिर से छोले, तेरी ता, कड़ा जुति, लावाच हितर, सारे दे सारे, मेरे खाने पर नदर है, ओ एक पाद क्या मार दिया, कोई बं मार दिया, कोई टोइन टावल गिरादी तुमारी, पाँ जी, आशीसी आगे, आशीसी, कैसे हो आप, बहुत अच्छा हूँ, इतने दिनों बाद याद आई तुझे मेरी, अंकल याद रोज आती थी, बस एक काम से सिड्डी जाना पड़ गया, और आज सुबह ही वापिस आया हूँ, सीध आपके पास आगया हूँ, ये मिरी जान, और आप बताईए, घर पे सब ठीक है, बस क्लास, आंटी खाखा के मोटी होती जा रही है, अमरिता और शन्नों का क्या हल है, बेटा, इस पोस्ते फजिए अमिरता और शन्नों अज हमें, और शन्नों करने जा रही है, चैनल, एही है, आजी है कोई नन्ल, ये सट इन बैन समगती है, ये वह एक अजी ये दोस्त ungef Keys का दो खीक, जय रहार आज है हूँ का क्या लू चा रहर क्स रही है में आजा ये। एक नाजा रहे रहे वी सिद कंपनी गा राइटर है ये इस चाहिए राइटर कान निचा अब कर दो कि छाहिए वुला ये हुआ अपयों वह याज आज क्या बिलकि हभी से सिड आउ एक नई पिसोड के उपर डिसक्र्स करना है इसार सब या हाँ सिभ बुलो सर मैंने तीन स्टोरीज रेडी की हैं सर पहली लूंगी उठती है और इज़त लुटती है क्या उठती है? लूंगी सर दूसरी तो सुनिये सहिया थानेदार तो डर काएका सर तीसरी तो बेस्ट है अच्छा जमाना हैरान लड़किया परेशान फिर आया कास्टिंग काउच का शैतान स्टोई तो ठीक है लेकिन भाई दम नहीं है पकड़ नहीं है यू नो वसाला तो मंगता है सर वाट डियू से शनू अनी आइडिया सर जो ये फिर आया कास्टिंग का शैतान इसकी जगागर हम कर दे ओ, आ, आउच फिर से कास्टिंग काउच कैसा रहेगा सर ओ, आ, आ, आउच फिर से कास्टिंग काउच टीयार पी तो मिल गई सर आई थिंक सो वाट दीयू से शिद सर अगर आपको अच्छी लगती है तो ठीक है सर तो दान, दान, दान वेरी गुल, वर्क अन दाट थाइगी सो अगर ब्रिलियंग सो ओके, करी ओन देन दू यह वर्क, सिड़ा, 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 सिड़ा तू क्या बोल रहा था आज मीटिंग में? इस लड़की न, चन्नो बहुत तेज है बचके रहा न, तू बड़ा बोल रहा था मसाला मंगता है सर, उसकी साइड ले रहा था आरे मैं तो तेरी साइड हूँ यार तू भी न, आगई, आगई शुरुवाद अच्छी रही तुमारी, यूल गो फार शन्नो थांक्यो सिप लुगिग पर रहा गाईड़न सेपोट यूल यूल दो चर्णा यूल गाईड़न सेपोट दूंगा इसको चोड़ना चाल आज साावियो के अड़पे नहीं यार मेरको बत लेट और अराज मेह दर को कल मिलता हू रज़ अच्छा तेरा उने याका क्या ऑब एव वेल वे जास्ट गुद्रेंड्स॥ फ्रेंड्स॥ जास्कूर्ज॥ कुल फ्रेंड्स॥ फ्रेंड्स॥ te सुनते सुनते मुझे पांच साल हो गया पुतर कानी आगे भी तो बड़ा ना अब इटा कितना टाइम लगाओगे तेरी जगा तेरी मम्मी होती तो अब तक शादी गर के दो तीन बच्चे पैदा कर दी होते ने मेरा कहने का मतलब यह है कि देखो लड़का खांदानी है पंजाबी है और सबसे अच्छी बात यह कि अमीर है और उसे भी बड़ी बात यह है कि आज सुपर दुकान पे आये था ओटल पे जुक के मेरे पाउच हुए उसने पापा प्लीज और भी गम है जमाने में इस शा त है कि अमर्टा दी की शादी करा दी फ़ा हो पर मैं हम्रिता दी नहीं हूं यहां पापा कि आप किसी भी गई की तरह मुझे किसी भी खुटे से बान दो है शाले के लिए मुझे फोर्स करना बंद कर दो तो कर म riders को संसे हुए चेड़ो ना आप खाने पर कॉंसेट्रेट करो और मुझे को छोड़ उसको पूछ ले उसने भी कुछ खाया कि नहीं खाया है शन्नो पुतर दर्वाजा कोल खाना खाले नहीं खाना अच्छा ठीक है खाना मत खा दूद तो पी ले खाने से तेरी क्या दुश्मनी है ममा बोला ना मुझे ना कुछ खाना है ना कुछ पीना है आप प्लीज जाओ यहां से अच्छा ठीक है कुछ मत खा अमरिता को फोन तो कर ले उसका फोन आया था हाँ हलो हलो दी हाँ शन्नो बोल वैसे मम्मी बता रही थी तुम्हारे ससुराल में कुछ प्रॉब्स शन्नो शांत रहे यार मां है वो बस कुछ भी बोलते रहती है तू ना उसकी बातों पे जादा ध्यान मत दे प्यार करती है ना वो मुझे बहुत ज्यादा इसलिए फिक्र लगी रहती है पर सच बताओं मेरे ससुराल वाले ना मेरा बहुत ख्याल रखते हैं और तेरे जीचुचे के बारे में मैं क्या बोलू वो तो मुझसे इतना प्यार करते हैं कि अब मुझे जिन्दगे से और कुछ नहीं चाहिए खर वो सब रहने दे ये बत कि तेरे आज ओफिस का पहला दिन था ना कैसा रहाच ओफिस का पहला दिन इट वस गुड बाकी सब ठीक है सिवायो सदोर साथे के समच में याता उसे मुझसे प्रॉब्लम क्या है आज पता है मीटिंग में इतना अटिट्यूद दिखा रहा था ना खैर वो टेंशन मतले म चालो चैनल ओके तू फटाक से टीवी ओन करो देख ठीक हाँ ठीक है ठीक है तू रख फॉन मैं टीवी ओन करती हूं ममा मेरा शो आने बाला है टीवी ओन करो हाही तू बोल अर्यार यह लड़की तो बहुत ही देज निकली इसने तो आते ही सिक्सर लगाती है हम लगता है ऐसे क्ली मोल करना ही पड़ेगा उसको क्लीन मोल बाद में करना पहले टी वी देख बदा चलेगा टीवी ओड़ कि पिर से कास्टिंग काउच के कीचर से पूरी फिलम इंडस्टीर का रहे हैं तुमने तो आते ही एक अपते में कमाल कर दिया और वो तुम्हारी कास्टिंग काउच वाली प्रोग्रेम की स्टोरी की थिर्पी तो वाउ वहरी गड़ा थांकियू सो मची वैसे ना तुम मेरी मंगी मेन वाली स्टोरी सुरू देखना वह बहुत मज़्यार होगी वो मंगी मैन वाली स्टोरी भी तुमारी है हां पदल सय ना अज ही मुझा सैंड में धिया है नाइसज कॉंग्राइट्स कंग्राइट्स थांक यू सेड तू तो गया बिटे सर यस सिदाथ सरे मैं क्या सुन रहा हूं मंकी मैं माली स्टोरी भी शन्नो कर रही है उसे तो पूरी की पूरी स्क्रिप लिग डाली सर मैंने ही कहा है उसे सिद पूरी के लिए उसे तुम्हारे पास भी बेजने वाला था या नो सिदाथ यू रएज दाथ अन्द फाइनल राफ्ट भै कुछ दिनों से मैं देख रहा हूं तुम्हारे उपर काम का बर्टन स्यादा पढ़ रहा है इसलिए मैंने सोचा एक और राइटर ले आता हूं तो तुम दोनों मिलकर कम्री का नाम उंचा करो एंसे दाथ यह सर यह ही तू की क्या प्रॉबलम है कुछ खोया-खोया नजर आता है सर वो उसकी गर्ल्फरंड है ना नेहा जो उसकी बिल्डिंग में रहती है गल्फरंड नेहा वो वो जो एक दो आर आफिस में भी आई थी सर उसकी कई और शादी पक्की हो गई है वह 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 पूर चैप होगे ठीक है करी ओन थैंक यू सर यह ब्रिलियंट सर यह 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 सर यह क्या है तुमने मंकी में स्टोरी की लाइन्स चेंज कर दी यह किससे पूछके किससे पूछके मतलब आई डिंक गेट यू वाई यू इसक्यूज मी वो प्रोग्राम मेरा है वो असाइमेंट पटेल सर ने मुझे दिया था असाइमेंट चाहे जिसका भी हो जहां तक फाइनल ड्राफ्ट का सवाल है मिस्स शन्नो वटेव यूर नेम इस वो मैं डिसाइड करूँगा उसमें क्या होना चाहिए या क्या नहीं ना एक्स्क्यूज मी आफ बेडर थिंग्स तू तू तुम गईनी अभी तक वोटेवर इस शैतान से कोई ना बचा ना राजा ना रंख और इस तरह से छागया मंकी मैन का अतंक भवानी क्या बोल रहा है आर्तू कड़ट कड़ट क्या वा सिद्ट यह लाइन्स वो नहीं है जो मैंने लिखी थी वही तो बोल रहा हूं जो लिखा है किस ने दी? शन्नो ने सिद्ट व रुणिग आट ओट नाइम सिद्ट सिद्ट अरे यार समझा उसको यह सब क्या है शन्नो क्या हूँ मैंने जब एक बार स्क्रिप फाइनल कर दी थी तुमने उसमें दुबारा चेंजिस कर दी है सिद्ट मैं प्रोग्राम, मैं साइनमेंट, मैं स्क्रिप इम दो राइट से लास्ट राफ, नोट यू वाट एवर सिद्ट इम नोट गूंट चेंज सिद्ट सिद्ट इम्पॉसिबल भवानी यह वो स्क्रिप नहीं जो मैंने फाइनल की थी वानी, टेक दिस और शूट क्या करूं? छोट सिद्ट, लेट इम शूट वट तो है पड़ गई कलेजे में थंड़क अब मैंने क्या किया तुमने तुमने कुछ नहीं किया तुम तो कभी कुछ करती नहीं हो यूनोवाट सिद तुम्हेन मुझसे कुछ जादा ही प्रॉबलम है तुम्हें काम करती हूं मैं ये जॉब ही छोड़ देती हूं और भी गम्मे इस जमाने में इस जॉब की सिवा और आम शूर मेरे में इतना तो टैलेंट है कि मुझे इससे बहता नौकरी मिल जाएगी न न तुम क्यों करी छोड़ रही हो I think I should leave this job I think I should do some more intellectual media rather than this DRP game So all the best and you keep this job Excuse me Sid Sid I'm talking to you क्या चल रहा तुम दोनों के बीच में यह स्टोरी स्टाइम पर क्यों नहीं आ रही है मुझे दुख इस बात का नहीं है कि तुम दोन एक दुसरे को कॉपरेट नहीं कर रहे हो लेकिन दुख इस बात का है कि you people are not taking your job seriously you don't respect your jobs Sir वो टैलेंट Keep quiet क्या कह रही है तुम कहीं और जॉब मिल जाएगी इससे बेटर जॉब मिल जाएगी and you Mr. Sidat you want to do intellectual media intellectual media my foot क्या होता intellectual media नेताओं के भाशन उनके interviews गंटों तक live TV पे law and order की बाते चल रही होती है और नतीजा क्या निकलता है आपको यह सब किसने बताया I have my own people मेरे अपने जासूज है जो सब पर नज़र रखते हैं but let me tell you one thing you both have disappointed me like anything today जानते हो लूंगी वाला भाबा यह के अंदर है वो आज casting couch वो स्टोरी बहार रही तो हजारों लडकी आम से मिलना चाहती थी क्यों they just wanted to thank us और तुम दोलों को लगता है कि मैं TRP के लिए इस चैनल को चला रहाँ रूंग कान खोल के एक बात सुन लो यू बहुत अगर नोखरी करना चाहते हो यहां पर तो मिलके करनी पड़ेगी वरना दोनो get us from this office um sir sir I'm extremely sorry sir um मैं आपको शिकायत का मुका पक्का नहीं दूंगी sir I'm sorry yeah yeah sir मुझसे भी गल्ती होगी मैं गुसे में कुछ जादे ही बोल गया yeah एक चांसो बनता है sir हम आपको फेर शिकायत का मुका नहीं देंगे sir friends friends all right mm एक मौका देता हूं friends लेकिन तुम दोनों को ये प्रूव करना होगा कि तुम दोनों मिलकर काम कर सकते हो और अच्छा काम कर सकते हो but sir ये हम प्रूव कैसे करेंगे मतलब sir हमें करना क्या होगा हां एक ऐसी न्यूज लानी होगी जो शहर में तहल का मचा दे समझ गए समझ गए sir दमाकेदार न्यूज क्या हो सकती है यार क्या स्टिंग ऑप्रेशन नहीं यार पुराना हो गया है कुछ नया कुछ अलग हमें ना कुछ हक्के करना होगा सिट शायद पटेल ने हमें यही असाइंडमेंट दिया है कुछ हटके अरे ही तू भाई सब ठीक तो है ना ही तू और वेल ही तू मेरे जान क्या हुआ तुझे निहा की शादी एक मैने से प्रीपोन हो गई है मेरे भाई हम दोनों को लग रहा था कि हमरे पास एक देड़ मैना है ताकि हम घरवालों से बात कर सके उन्हें समझा सके लेकिन नहीं अभी और कोई चारा नहीं यार भागना पड़ेगा क्या बोलता है सिड नीकी और पूछ-पूछ मतलब ही तू की लव स्टोरी पे क्या फाडू प्रोग्राम बन सकता है नहीं और जीत हमेशा महबबत की होती है ओ येस हाँ हलो हलो बबा क्या प्रोग्राम कौनसा प्रोग्राम क्या दिमाग नहीं घराब होगे तुम लोग का अच्छा बेडा अपना टाइम आया तो पतली गली से निकल लिए हाँ दुनिया की इसी सोच की वज़े से न कितने लोग हैं जो मिलनी पाए ए बंगाली ए मराठी ए ये पंजाबी पर अब वक्त आ गया है बगावत का मेरे शेर तुझे अपनी मुहबत को पाने के लिए लड़ना होगा मैं तेरे साथ हूँ तुझे निया को बगाना होगा और इसका अब लाइफ टेलिकास्ट देखेगी पूरी दुनिया हाई मैं हूँ सिद और यह है शनो आज पहली बार दोस्तों हम चालू चैनल की तरफ से लाए है एक लाइफ टेलिकास्ट अभी थोड़ी तेर में एक लड़की अपने प्रेमी से शादी करने के लिए इस पाइप से उतरके भागने वाली है प्रोगराम के शोगरा शोगरी नो अरे वह भागते शाधी करगी करें और आपको मज़ा रहे और बहुं मुझा आपसे यार तु जो तुसे देखो किसी पे ऐसे हसते नहीं हो उनके मा बबब को कितना ऄठो घुर तु जो जो आमा दिर बिल्ड़िंग से कौन सी लर की भाग रही है अरे तुमको क्या करना देखो ना मौझा देखो अरे बाबा दूसरे का भी सोचो सशलवार शुद शाशलवार खाली नीजे ट्वोची आपनी लड़की है न घर पे बॉशो चुप को रहे कि होबे जानो कौन भाग रहा होगा है अरे वो गुपता जी का लड़काई होगा यह तो अपनी नेया है बंगालन मज़ा आएगा बोला था ना मैंने इसको ना किसी लफंग ने फसाया होगा हां अरे लफंगा हो के पगंभा हो लेकिर अबी शोगा भी तो मज़ा लेना तू अरे विचारी भाग रही है तो नेहा शोपुनाश है है भगवान ही तू है भगवान अरे ही तू है अपना ही तू चलो अरे उठो खाना छोड़ो चलो मैं ही तू हूं और में नहां से शादी करना चाता हूं हमने हमारे घरवा लोग को मनाने की पूरी कोशिश करके देख ली लेकिन वह राजी नहीं कर कि अब कर वाना चाहते हैं नहीं मैं तो बस हीतों से शादी करूंगी ओचांबर उपरे अब और दो आए जो आए जो आए जो और युद दो आए हम भाग के शादी करना नहीं चाहते यह तो सिफिक ट्रेलर था आप लोगों के लिए क्यों हां हम भाग के शादी कर सकते थे लेकिन हम भाग के शादी नहीं करेंगे लेकिन हां अगर आप लोग हमारे रिष्टे के लिए नहीं मारे ना फिर तो फिर तो हम जरूर भागेंगे जलू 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 कोटू छोटा इमा आई शक्राइशा कोई ने बाबा शुदा वाज यहार मजा आ गया पाइप से उत्री दुल्हनियां वाओ वाओ एसी टी-ाइपी मिलने वाली शो को जित्तरी ही की टी-ा-इपी आज देख चैनल को रिंदुट। कि र Stre surreal । ग्या रस् póह बंद गप य्वू कि यह वन्द्टास्टिज इन बंद्टास्ट्टिए इंग कंई तो जो में क्या लगता है किस बारे में सुप्टू और ने जी के बारे में उनकी खुश रहेंगे पर कुछ भी कहो अरे इसमें रियल मैन का मतलब? अपनी फैमिली से सोसाइटी से बगावत करके अपने प्यार को हासिल करना बच्चों का खेल नहीं है रब जी, प्लीज मेरे लिप कोई ऐसा बंदा भेज दो, प्लीज क्यों? तुम्हें भी शादी करनी है? हार लड़की की टिपिकल चॉइस एक्सक्यूज मी कोई कबल सरी नहीं है, हां? मुझे एक ऐसा लड़का चाहिए जो लाविंग हो, केरिंग हो जिसका सेंस अफ यूमर अच्छा हो जो दिलका साफ हो पैसा नहीं भी होगा तो चलेगा मतलब हम दोनों मिलके कमा लेंगे पर दिलका अच्छा होना चाहिए पैसे तुम्हें कैसी लड़की पसंद है? मुझे? मुझे क्यों चाहिए लड़की? तो क्या तुम लड़के से शादी करोगे? डोंट टेल मी और गे! हेलो मैडम शादी मैं अपनी पसंद की लड़की से करूँगा ये बात तो फाइनल है अच्छा सेट सपोज कि तुझे लड़की पसंद है ओके? अच्छा बापा की साथ रहने के लिए बिलको रेड़ी है वो तो तु क्या करेगा? सपोज किया मुझे लड़की पसंद है मैं नी जानता वो मुझे पसंद करती है और नहीं अच्छा कौन है वो? है हमारे ओफिस में हमारे ओफिस में? हाँ हमारे ओफिस में कौन है? है एक पंजाबी लड़की थोड़ी शॉट टेमपर्ड है लेकिन मुझे पसंद है and I hope आई बाबा को भी पसंद आईगी सुजी? नो, सुजी तो कैथलिक है बरोबर and रिचा वो तो गुजू है तो तो तेल मी मेरे इलावा इस ओफिस में पंजाबी और कॉन है? तुम्हारे इलावा इस दुनिया में और कोई नहीं से? हाँ इस इट प्रपोजल? हाँ तो तो आईला भी रिपोलता के थे? अरे अरे बोल दिया राँ अरे वही सबस्तो होता है येले येले वही है छोट चूट चूट ये ये भी ये विलो अरे प्लेट नहीं अरे अरे लेट तक फिरी क्या है तुझसे मिला तो फिलिंग जागी सांस मेरी तेरी और भागी नीद वीद चैनवेन सब पे लगा है बैन दिल भी हुआ है फरार Automatic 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 उन्ने लगा है प्यार व्यार प्यार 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 Automatic उन्ने लगा है प्यार व्यार प्यार प्यार Automatic उन्ने लगा है प्यार व्यार प्यार प्यार Automatic उन्ने लगा है प्यार व्यार प्यार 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 तेरी हाहिशों का नशा चड़ता जाए चड़ता जाए हम पीछे रहे गए आगे दिल बढ़ता जाए बढ़ता जाए इसे अब रोकना जाते हुए टोकना बस में रही है यार आडोमेडिक होने लगा है प्यार व्यार प्यार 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 मेरी बाहों में अब तेरी बितेंगी ये राते सारी होटों से ना कुछ भी कहें आखों से हो बाते सारी तू ना हो सामने तो मेरी धड़कने चलने से करें इनकार आडोमेडिक होने लगा है प्यार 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 आडोमेडिक होने लगा है प्यार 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 आडोमेडिक होने लगा है प्यार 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 आडोमेडिक होने लगा है प्यार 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 अरे उसको पैसे क्यों दिया शन्नो क्या है ये किदर है वो लिफ्ट में रास लीला जीहा दोस्तों इन प्रेमी जोड़ों ने कुछ भी नहीं छोड़ा और यहां तक की वेल्डिंग्स की लिफ्ट भी आप इन प्रेमियों की रास लीलाओं का अटा बन चुकी है सिथ तुम कमाल का काम कर रहे हो अपने पापा से कहना है मैं उनसे मिलने वाला हूं पता नहीं क्या खा के पैदा किया इसको और मुझे बावानी तुम तुम हमेश है अच्छा काम करते ओ इन फक्त यौ यौ धू सब्सक्राइब कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कमाल गर दिया है लिफ्ट में रासलीला वह क्या सब्जेक्ट ढूंडा ऐसे ऐसे आइडिया तो मैं आते कहां से भवाणी यह मेरा नहीं शनो का एडिया था ऐसे ऐसे आइडिया ना शनो को याते हैं साथी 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 उपर देख साथी गुल्बाइ मिस्टर साथी कौन है यह लोंडा मेरा बेटा सिद्धार्थ साथे सिड्ड और यह मजाग लग रहा है आपको देड़ घंडे तक वोड पब्लिक टॉयलेट में ऐसे नाक पे रुमाल लगा के बैठा था तब चाके यह तस्वीरे मिली हैं मेरे बेटिक हरकतों पर मुझे शक होने लगा था बाल बनाता था पर्फ्यूम छिड़कता था उसके पीछे डेटेक्टिव भेजा तब जाके मिली यह तस्वीरे और मैं तो मैं तो धैरान इस बात के लिए हूँ कि मेरे होनहार बेटिक को यह पूरे शहर में और कोई नही वह भाई साब आपको जितनी हरानी हो रही है ना उससे जद्धा तो हमको परिशानी हो रही है क्योंकि आपका और हमारा तो कोई मैच ही नहीं है ना कहां हम घानानी लोग स्कॉच के साथ बादाम और पिस्टे खाने वाले कपूर्स और कहां आप पोस साथे कांदे पोहे औ यह रिष्ता हो ही नहीं सकता है नख्ली स्कॉच पिपी कर आपका दिमाग भी बादाम के साइस का हो गया है कपूर्स कभी नकली स्कॉच नहीं पीते समझें अरे नकली असली की बात नहीं है दिमाग की चाउदे जाउदे आपने कह दिया रिष्टा नहीं हो सकता लेकिन जरा सोचिए अरे दोरों पड़े लिखे हैं अच्छा खासा काम कर रहे हैं भाग के शादी करनी तो क्या कर लें हम है देखिए अब हमें भी इनकी भावनाव को समझना चाहिए इनकी खुशी में हमारी खुशी है बरोबर बोलते नहीं मैं तो दुश्मन हूं ना उसका आप बाप का हूं मैं मुझे तो मेरे बेटी की कुछ पड़ी यह नहीं है अगर हम इस रिष्टे को हा कर भी दे तो भी कुछ नहीं होने का वो लड़के के माबाप खिलाफ है इस शादी के दो दिन का चवानी का जोश बाप कौन मा कौन साल में एक बार हैपी मदर्स डे बाप की तो जैसे कोई गिंती है यह नहीं आपन टूमी साल में गाप बगाता है एक बेड़ा मैं खो चुका हूँ अब दूसरा नहीं खूंगा इस बार मैं किसी के नहीं सुनूंगा पह गया नहीं से अप्पा तभी मैं कहूं कि त्यार शारों के कहा जाती है इससे मिलने जाती है आने दरज से मैंने इसकी चित्रोल लाकी ना चुपकर अकल कहा है तेरी घुड़नों में दोनों पड़े लिखे अच्छा काम कर रहें अगर भाग के शादी कर ली तो क्या कर लेंगे हम हाँ वैसे कहा तो आपने सही है क्या कर लेंगे हम लेकिन क्या करें हम वही तो मैं पूछा हूँ क्या करें हम एक मिनिट एक मिनिट बाबा ज मदद करो बाबा जी की जैहों बाबा जी की जैहों नमस्कर बाबा जी आओ बाबा जी मैं बंने बाबा जी मेरी पत्नी को कई साल हो गराए बच्चा नहीं हुआ है कोई उपार बताइए हम् मुझे गणने के खेथ क्यूं दिखाई दे रहा है गणने के खेथ जाओ गणने का जूस प्यों बनने फसल खुद बखुद उग जाएगी जैहो बाबाजी की परणाम खुश रहो जाओ अरे बेटी बाबाजी जाओ आजो आजो जाओ जैहो बाबाजी जीती रहो सुनाओ बेटी बाबा वो जबान बेटी है गलत लड़की की संगत में पड़ गई है कहीं कोई उचनी चोगई तो क्या करेंगे आप एक कुछ कर सकते हो बाबा बचालो उसे बाबा बस आपका ही सारा है मुझे ना कई भार डर लगता है कहीं मेरे हाटों से कोई गलत काम ना हो जाए चीड़ चीड़ बहुत करते हो सही का अपने बाबा सही का इनका पारणा मेशे ही आई रहता है मिलन हो गया क्या है जी मिलन का मतलब संभोग इंटरकोर्स सेक्स हो गया अब बाबा आप से क्या चुपाना अब तो कई-कई दिन हो जाते हैं डाबिजिस की विवारी है और ब्लड पेशर है तोड़ी गैस की भी प्राब्लम है इश तुम दोनों की नहीं बच्चों की बात कर रहा हूं नहीं नहीं बाबा ऐसे कोई बात लग तो नहीं रही मुझे अपनी बेटी पर पूरा ब्रोसा है पर जमाने का क्या करें बड़ाई खराब है कल को कोई यूच नहीं चोगी तो हम तो कहीं मुँ दिखाने लाइक नहीं रहेंगे न बाबा कुछ कीजिए बाबा गोल गप्पे मुझे गोल गप्पे क्यों दिखाई दे रहे हैं गोल गप्पे? है? आखरी बार तुमने गोल गप्पे कप खाएं वो तो एक अरसा होया बाबा जबसे पाइस की शिकायत हुई है न तबसे बाहर का खाना बंद कर दी अब तो जो ये बनाती है वो ही खाता हूँ जाओ गोल गप्पे खाओ राते खुद बखुद खुल जाएंगे जै हो बाबा जै हो जै हो बाबा अरे बाबा ने कह दिया न अभी सब ठीक जै हो बाबा जी की जै हो मैंने कहा था ना बाबा ये रास्ता दिखाएंगे और रास्ता तो दिखा दिया है लेकिन गोल गप्पे वाला ही नहीं समझी नहीं आता ओ ओ पानी पूरी बनाना और नीचे उत्रएगी तो देगा ना यहां दोड़ी लाएगा चलो अराम नाल अराम नाल इस तरफ आजाई आप ना भाई तो प्लेट बना चल्दी अरे ओहो साड़े साप आप यहां क्या कर रहे हैं म यहां पर गोल गप्पे खाने आऊंगा गोल गप्पे की दुकान पर जलेवी खाने तो हूंगा नहीं लड़के का बाप है इसका तो बैंड बजाता हूं अभी आप एक बार जी की बात याद है ना यही तो उनका इशारा है रुको मुझे बात करने दो आप तो एमी गर्म आप कोई रास्ता निकालो यह तो गर्मी पर मेरा तो अब ज्यादा समझदार लगती है इनसे अब देखिए अब बताईए मुझे बताईए साइड तो जागा रहा हां जी बोलिए देखिए मैंने सोचा है कि चुबात हम कहेंगे वो मानेंगे नहीं तो वो अपने आप मान जाए ऐसा कुछ करना पड़ेगा हां तो ऐसा कुछ बताईए या बताता हूं बताता हूं देखिए एंगेजमेंट हो जाने के बाद तीन महीना आपकी बेटी हमारे आ रहेगी लेकिन सिड़ आपके घर रहेगा दोनों एक दूसरे को अकेले में मिलेंगे नहीं अब क्या ह है आपका रहेंसें आपका खानपान सेड़ उसे आदी नहीं है तो वो उप जाएगा और मैं तो बड़ा स्टिक्ट फादर हूं मेरे घर पे हां तो वो दोनों अपने अभी समझ जाएंगे कि भाई वो तो नहीं दूसरे के लिए नहीं है तो नहीं मैं दारू नहीं थमसाब हाँ थमसाब हो गए विगल चलिए पानी पुड़ी आ ले आ बई तुझे क्या लगदा है तरह बाब जल्लाद है अरे बेटा है तुमेरा तेरी खुशी में हमारी खुशी है आ कि अगर कोई पसंद किया तुने तो बताते ऐं मम्मा उसका नाम सिधार्ट साथ्य है एफ नेरे ऑफिस में काम करता है देखा लिए साथ्य पंजाबी नहीं होतने साथ्य बाबा वो मेरे साथ औफिस में काम करती है बाबा इस पापा का एक रशेटारंट है दाब आ महाराश्टन है पर बहुत अच्छी फैमली से बिलॉंग करता है पापा आपको पता है उसके डैड ना बहुत बड़े लॉयर है बाबा बहुत अच्छी लड़की है वो प्लीज एक बार मिलो ना उससे उसे क्यों मिलूँ अरे उसके घरवालों से मिलूँगा जा जाके बता दे उनको अगले संडे हम आएंगे लड़की के घर लड़की देखने है जा आप आप दुनों एक बार उससे मिल तो लो फिर जैसा आप लोग आओगे मैं वैसक करूँगी पका आप बताओ ठीक है अगले संडे पका पका पापा अगले संडे खोश मैं अभी फोन करता हूं उनको आप लोग लोगी आप लेगी ने तैंक लेली चे नाइए मना कर रहे हैं वो उदर लोग जिट शन्नो सेड देखो हम तुम दोनों की भावनाओं को समझते हैं इसलिए इस शादी से हमें कोई भी एतराज नहीं है लेकिन तुम दोनों को भी हमारी भावनाओं को समझना पड़ेगा आप क्या है शादी सिर्फ दो इंसानों के बीच में नहीं होती वो दो परिवारों के बीच में होती इसलिए ये बहुत जरूरी है कि तुम दोनों एक दूसरे के कल्चर फैमिली वैल्यूस को अच्छी तरह समझ लो और वो भी शादी से पहले दूसरे से मिलोगे नहीं और अब मेरा ढाबा तुम्हें ही चलाना है और शन्नों ये ऐसे कपड़े नहीं चलेंगे साड़ी पहनना सिख लो लवकार तुम्हें जरक अप्प बस्ता काई मणा लूँए यूं डारा रहे हो बच्ची को मैं काई नहींगा मैं मैं सिखा दूं हाँ वें जी आप मेरी बेटी को साड़ी पहना सिखा दीजिए और मैं आपके बेटे को आठा गुंदा सिखा दूंगा देखो जी मुझे तो इनना पता है वे देरिस अविल ना देरिस ओल्वेस अगे ममा वेर देरिस अविल देर्स अवे बाई साब मेरी बीवी की इंग्लिश ना उसका कोई तोड नहीं है ओ छड़ो जी आप तो जी स्मोसे काओ हमारे टाबे के बने पुतर ये भी बनाने सीखने पड़ेंगे आप तो हमें सपोर्ट कीजिये अगर एक शर्क पी वो रिजवेशन तो बूली जो वो तो मैं सब्सक्तित नहीं करूँ लेकिन जैसे तीर मेने अप्लीट हो जाते हैं अब दोनों चालू चैनल में वापस आजाओगे अब दोनों चालू जाओगे अब दोनों चालू जाओगे तो है? मैं आपको आई बुला सकती हूँ ना? क्यों नहीं बुला सकती? अगर मैंने तुझे अपनी बेटी मानी है तो रिष्ट में मैं तुम्हारी मा हुई है ना? हाँ तो आई मैं ये पूछे थी कि आप इस भस्ति में कबसे बढ़ा रहे हो? मेरा सेध होने के बाद मैंने कुछ दिनों की छुट्टी ली थी हाँ तब मेरा मंगेश पांस साल का था और शिक्षा भी शिक्षा कौन? शिक्षा मेरी कामवाली बाई शांता उसकी बेटी अच्छा मेरे मंगेश के साथ खेलने आती थी उसकी किताबे खोलकर पढ़ने बैठती थी और फिर शांता का काम खतम होने के बाद अपने आई के साथ घर वापस चली जाती थी चोटी सी थी एक दिन मैंने शांता को पूछा तब मुझे पता चला कि वो अपने बेटे को स्कूल भेशती है लेकिन शिक्षा को नहीं क्यों? क्यों क्योंकि वो लड़की है तब मुझे सडनली बहुत फील हुआ कि इस देश में ऐसी कितनी लड़किया होंगी जिनके नाम में ही सिर्फ शिक्षा नसीब है किस्मत में नहीं और फिर मैंने टीचर का जॉब छोड़ दिया और यहां इन बस्ती के बच्चों को पढ़ाने लगी पर आई? बाबा ने आपको रोका नहीं? मतलब ऐसे बस्ती में आके पढ़ाने के लिए? उन्हों नहीं तो मुझे इंकरेज किया है तेरे बाबा, बाहर से जितने सक्ट लगते हैं उतने ही अंदर से नरम है वकील है ना? अपनी फिलिंग्स को चेहरे पर कभी आने नहीं देते अब तो पकाई मैं भी आपके साथ इस बस्ती में रोज बढ़ाने आऊँगी पकाई? पकाई? आप और बाबा बहुत स्वीट हो इसे मराथी में कैसे बोलेंगे? काई? आप और बाबा बहुत स्वीट हो उसे मराथी में कैसे बोलेंगे? काई नहीं आई बाबा, तुम्ही धोगा खूब गोड आहाथ आई बाबा, तुम्ही खूब गोड आहाथ हाँ बर बर पर किती गोड़ाय ना हो पोर देखे ना कुछ दिन ही हुए इसे घर आके ऐसे लगता है अपने घर की बच्ची है हो की नहीं अब पता नहीं है वह मेरा स्वीट कैसा होगा कि कुछ खापी रहा होगा कि नहीं यह बता तु वकील का बेटा वकील क्यों नहीं बना अंकल बच्पन से शौक ता कहानियों का लिखने का तो मैं लाइटर बन गया अच्छा लेगा बन गया लेकिन तू करता क्या एक्जेक्ली चैनल में क्या तरी पोस्ट क्या है जी मैं कॉंटेंट है हूँ कॉंटेंट है है मुझा चोड़ यार शनो तो ऐसी टाइम पास के लिए काम करती है चल जो भी आड़ है तू पर ड्रिंक बना चल जो बड़ा तो बचपन से राइटर बनने का शोक था अलेखक बनने का जी अंकल शोग नहीं बढ़ा तेरे को वर ना पता नहीं क्या हो जाता है यह यह क्या बना है पैग अबे तेरे बाप ने तुझे ड्रिंक बनाना भी नहीं सिखाया वो नी पीते तू तो पीता होगा जी या सिर्फ बियर अबे बियर तो लड़कियां पीती हैं सिर्फ बियर अबे ड्रिंक तो मैं करता था 14 साल की उम्र से ही सिर्फ नीट और बाइगाड एक बार जब टन्न हो जाता था ना उसके बाद जो जो रुमाली रोटी हवा में उपर जाती थी अच्छा ऐसे बनाते हैं मुझे भी सिखाओ ना पूरा चोड़ना भाई यह काम मेरा है तुम कानी वानी लिखो हेलो हेलो सिट क्या कर रहा है तेरे बाप के ढबे में काम कर रहा हूं आटा गूंद रहा हूं रोटिया बना रहा हूं और उसके उपर तेरे बाप के ताने भी सुन रहा हूं और तू वहां पर आश कर रही है मैं एश कर रही हूं यहां आई और बाबा का ख्याल कौन रख रहा है और तुझे पता है मैं माराठी बोलना सीख रही हूं और तो और आई की साथ बस्ती में बच्चों को पढ़ाने भी जा रही हूं और तुमुझे ऐसी बाते बोल रहा है अच्छा, सुनना अच्छा, सुनना जैसे आज कर लड़का लड़की कहते हैं कि शादी से पहले हम एक दूसरे को अच्छी तरह जान ले वैसे हम कहा रहे हैं कि लड़का लड़की जो है एक दूसरे के परिवार को भी अच्छी तरह जान ले आफ्टर ओल जो है शादी दो बंदों का नहीं दो परिवारों का रिष्टा है, अब जैसे देख, तू हमारे परिवार के बारे में सब कुछ जानता है, लेकिन ये सिड, इसको क्या पता है हमारी फैमिली के बारे में, हमारे ट्रेडिशन, पुते तेरी बेहन की शादी की बार चल रही थी न, ओहो, मैं भूली गया, बातों करके रही है कोमल, अंगल वो रिसर्च कर रही है, एनिमल और्गैनिजम पर, वाँ बड़ी तरक्की कर लिया इंडिया ने है, बिल्कुल जी, जानवरों के और्गैजम के उपर भी, रिसर्च हो रही है, ये मामूली बात नहीं है, और हर किसी के बस की बात नहीं है, हाँ, अंटी वो और्गैनिजम, एनिमल और्गैनिजम, हाँ, कोई गल है, और्गैनिजम, और्गैनिजम, अरे, यार, एक बात माननी पड़ेगी भाई, कोई हाथ नहीं पकड़ सकता मेरी बीवी का अंग्रेजी में, हाँ, बिल्कुल जी, आप तो बसना मेरी तरीव करने के बान नहीं डूंडते रहते हो, क्या कलूं, मेरा ना दिली कुछ ऐसा है, तेरी अंग्रेजी है, तो अंकल, मेरा खाना हो गया है, मैं चलता हूं, ओ, हो, कहा जा रहा है पुतर, काम बहुत है जी, अरे, काम हो जाएंगे, जाने देना, उसकी बेहन की शादी है, दस काम होंगे घ हर्कुलिस, हर्कुलिस, ने, ने, अंकल, उनका मतलब है, रिडिकुलस, इंग्लिश, देखा, दो दिन में कितनी अच्छी तरह मुझे मिसंडस्टैंड करने लगाई ये, और आप लोग, अंटी वो, मिसंडस्टैंड नहीं, वो, अंडस्टैंड यार, इनका कोई, हाथ नह पकर सकता, अंग्रेजी में, थैंक्यू, आप, बाबा, आशीश की भेन की इंगेजमेंट है, और उसने आप दोनों को भी इंवाइट किया है, मैं क्या करूंगा, वो, वो शोर शराब, वो नाचना काना, वो सब मुझे पसंद नहीं है, मैं तो दारू भी नहीं पीता, आई, नहीं बेटा, मेरा मन नहीं है, तो एक काम कर, तू स्वाती के साथ चली जा, उसकी कंपणी मिलेगी तुशे, ठीक है, आई, स्वाती गया करेगी वहाँ जाके, स्वाती घराओ, आशिश, ये मेरी बहुत अच्छी दोस्वाती, और स्वाती, ये है हमारा दुर्खन का भईया, और मेरा बच्पन का गो, आशिश, है, मुम्मी आगी, मैं बाद में मिलती हूँ, ओकि तुम्रे बात करो, तो आप हैं स् सिंपल लिविंग, हाई थिंकिंग, आखिडेक्चर में गोल्ड मडलिस, और भारते, सबता और संस्कृती में बहुत रूची है आपकी, शन्यों कि ता आदत है बड़ा चड़ा कर बोलने की, I don't think so, मुझे लगता है उसने जो कुछ भी बोला है, बिल्कुल सही बोला है, और क्या चल रहा है, अब अभी अभी मैंने एक कंपनी जोन की है, M.C. Thompson, M.C. Thompson, I don't believe this, उसी बिल्डिंग में हमारा भी ओफिस है, और हम आज मिल रहे हैं, you know what, we should be more often, एक बड़ा, लगता मेरा ही फोल बज़ रहा है, ओ, एक बड़ा, कापूर सहाब, वक्त आ गया है, अपनी अगली चाल चलने का, आप बिल्कुल चिंता ना करो, साथे साब, आज मौका भी है, और मौके फे मैं चौकल लगाई देगा, स्वाधी, स्वाधी, जल्दी चल, जल्दी चल, जदो नच दिये, दे सीधू पटा लेके, मुंडे तक देने सीटा उते बैबैके, जदो नच दिये, दे सीधू पटा लेके, मुंडे तक देने सीटा उते बैबैके, जदो हिल्ले तेरा लाक, साठी हिल्ल दी नई आख, पाटी विचीक तुयों लगे, फिट सोनिये, तेरा ठुमका, तेरा ठुमका, सूपर हिट सोनिये, तेरा ठुमका, सूपर हिट सोनिये, तेरा ठुमका, सूपर हिट सोनिये, बल्ले बल्ले जवनी बला साले आ गया, अदी मार की में नच दी जाओं, ये फ्लोर ते पुचा ले आ गया, अदी मार की में नच दी जाओं, ये फ्लोर ते पुचा ले आ गया, बल्ले बल्ले जवनी बला साले आ गया, बल्ले बल्ले जवनी बला साले आ गया, तू मानी या न मानू ओ, चौद मीदा चन तेरे मुखडे नू है जुमदा, जाद लगे दून चन डीजे फाडिके बटन उच्ची कार दिन्दा वाली अमदा, तेरी अखियाँ दिलिकर वीके डोल दे सपीकर, अजुसा नूमी पिला दे लिट्टल विट्ट सोनिये, तेरा टूमका, तेरा टूमका, सुपर हिट्ट सोनिये, ओ देसी बजजी जान्दी पीट, तेरे रुक देना फीट, होई जान्दे बार बार तेरे ठूमके रा पीट, जटो नच दिये दे सीदू पटा लेके, मुंडे तक देने सीटा उतने बैं बैंके, लैला पाण के तुमारे जिन्ने मजनूने जारे, पेर वीद दिये सीदे नू कलीन चिट्ट सोनिये, तेरा टूमका, तेरा टूमका, तेरा टूमका, सुपर हिट्ट सोनिये, ले भई, तु तो कुछ लेही नहीं रहा है, बादाम है, काजू है, नहीं नहीं, अंकल सिर्फ बियर, बियर विद पीनेट्स, बॉल चना, चकना, एक बात पूछू से, जी, आशीश और तेरी उन में कितना फर्क होगा, ज्यादा से ज्यादा दो-तीन साल का, अब दे कितनी सी उमर में उसने कितना कुछ कमा लिया, क्या कुछ बना लिया, कोठिया, कारे, और एक तुग है, बियर विद पीनेट्स, क्या कर कर रहा है, तीस, चालीस हजार रुपे की नौकरी, जलन नहीं होती तरकोष से, जैलिसी नहीं फील करता, सच बोलू अंकल, हाँ, खुल के बोल, बिल्कुल नहीं होती, हम राइटर्स की अपनी एक अलग दुनिया होती है, जिन में ये सब का कोई मोल नहीं, मैं नहीं जानता, मुझ में क्या कम्या हैं, या क्या खूब्या, लेकिन, कुछ तो बात होगी न, जो आपकी बेटी ने मुझे पसंद किया, हम, बातें, बातें बहुत अच्छी करता है तू, और ऐसी बाते करके तूने फसाया हमारी बच्ची को, सच बोलूं, अगर तू न होता न, तो आशीश हमारा दामाद बनता, और राज करती मेरी बेटी, पर क्या करें जब, नसीवी खरावदों आदमी क्या कर सकता है, आओ, आओ, बेटा जी, पार्टी एंजॉय की आपने, ग्रेंड, ग्रेंड पार्टी बेटा, ग्रेंड, भाई, तुन्हें प्रूफ कर दिया कि तुम मलोतरा साब का बेटा है, आए लोग महमान सब देखते रह गए, आँखे फटी रह गई, क्या शान्थी, वाँ, वाँ, वाट अ क्लास, बस जी, आप अपना ड्रिंग जोए करो, मैं ज़रा सिट को कुछ दिखा कर लाता हूँ, हाँ, जा भई, कम रो, I'll show you something, दिखा इसको, आना भाई, हम आते हैं, यह हमारे शिमला वकेशिन की फोटो है, मेरे मॉम डाड, कपूर अंकल आंडी, मैं, अमरिता, कोमल और शन्नो, बचपन में भी क्यूट थी, नहीं, हाँ, और वो, वो विंटेज कार एक्जिबिशिन की फोटो है, शन्नो को कारों का, और घूमने का इन दोनों चीजों का बहुत चौक है, एक वक्त था जब वो मुझसे कहा करती थी, कि हम दोनों मिलकर पूरी दुनिया घुमेंगे, वर्ल टूर पे जाएंगे, उसे पूरी दुनिया एक्स्प्लोर करनी थी, पैरिस की शाम देखनी थी, मॉसको की सुबा देखनी थी, पर म मेरे पास सब कुछ है, पैसा है, गाडियां है, वो सब कुछ है जिससे मैं शन्नो का हर ख्वाप पूरा कर सकता हूँ, लेकिन उसके ख्वाप पूरे करने का हग मेरा नहीं है, वो हग तुम्हारा है सेड, सिर्फ तुम्हारा, वन्जिक, I'll just take this call, जी शर्मा जी, बोलिये, that's great, thank you, कोई बात नहीं, मैं पेमेट पहुचा दूँगा, thank you, sit, sit, सैवियो ने मुझे यहां पे खुट फोन करके बुलाया है, और ये सब तु क्या कर रहा है, तु इतना कबसे पीने लगा है, चलावी बस कर, अबे क्या बस कर रहें? क्या एंगजमेंट हुई तेरको पता है? पूरा बंगला साजा था, बंगला नहीं, महल है वो, महल, खाने में भी क्या-क्या आइटम थे तेरे को पता है क्या कहते हैं वो वो खेकड़ा क्रैब एक एक खेकड़ा एक हजार रुपे का क्या बात कर रहा है इतना अमीर है अरे जितनी तूने और मैंने गाड़ियां शोरू में नहीं देखी होंगी न उतनी उसके कॉमपाउंड में है कॉमपाउंड में पता है तेरे को शन्नो उससे हमेशा कहती थी कि वो दुनिया घुमेगी उसके साथ यार उसे कारों का भी शोक है ये भी का उसने आशिश को मुझे तो कभी नहीं कहा यार मेरे पास है भी क्या एक वो टूवीलर और एक वो पटेल की सदेली नौकरी अरे अशिश उसको बहुत खुश रखे गा रे मैं उसे कुछ नहीं दे सकता कुछ नहीं लेकिन अभी तू अठी अंकल को क्या बोलेगा अरे बोल दूंगा रे बोलोगा उनको बाबा को अरे पर क्या बाबा मुझे शादी नहीं करनी मैं जानता ही था मैं जानता ही था कि ऐसा ही होगा अरे कहां हम ठैरे एज्चुकेटेड लोग और कहां वो धाबे वाला कपूर लेकिन बाबा शन्नो मुझसे बहुत प्यार करती है मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा मैं क्या करूं मैं वकेल हूँ बेटा वो लड़की तेरा पीछा ऐसे नहीं छोड़ेगी उसका दिल तोड़ना होगा दिल तोड़ना होगा? मैं कुछ समझा नहीं बाबा तू चिंता मत कर मैं जैसा कहता हूँ ऐसा तू करना लेकिन देख यह हमारी आपस की बात है यह तेरी मा को पता नहीं चलना चाहिए लेकिन मुझे करना क्या होगा बाबा? तुम्हें तुम्हें यह फाइल जाकर मेरी यह क्लाइट को देनी है उस क्लाइट का नाम और पता तुम्हें बाहर रिसेप्शनिस से मिल जाएगा वहाँ जाओ, यह फाइल दे दो लेकिन उससे 50,000 रुपे लेने हैं, तो वो मिले नहीं तब तक वहां ठिके रहना, वहां से हिलना मत, इतना कर पाओगे, बागी का मुझे पे छोड़ दो, बस इतना ही, इतना ही, ठीक है बाबा, सविता, साथे, मैं मेरे बेटे सिड़ को तुभारे पास भेज रहा हूँ, ड्रामा शुरू कर दो, ड्रामा, जी सर, सविता जी हैं घर पे, जी हैं, अंदर आईए, बैठे मैं आपके लिए पानी लेके आता हूँ, जी, झालए, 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 पाएऑ झाल मेडम को कहना उनके लिए फाइल लाया हूँ और थोड़ा जल्दी से पैसे ले आए प्लीज इतनी भी क्या जल्दी है सिधार्थ होशो हावास खोचाने दे होता है जो भी अब होचाने दे होशो हावास खोचाने दे होता है जो भी अब होचाने दे सासो की इस गर्मी से उद को बेगले दे एक दोजे की बाहों में जिसमों को खुले दे मून्दो के इस महसम में जिसमों को धुले दे मून्दों को धीरे धीरे होटों पे खुले दे एक दोजे की पाहों में जिसमों को खुलने दे बूंधों के इस मासम में जिसमों को धुलने दे बूंधों को धीरे धीरे लोटों पे खुलने दे मेरी आखों में है नशे की एक चिंगारी जितनी आग है इसमी तुझको फिला दो सोरी मेरी आखों में है तशे की कचिंगारी जितनी आग है इसमी तुझको फिला दो सोरी मेरे साथ चले की तू करने अब तयारी दूरी बरताश होगी नहीं जो मैं कहूं अब हुगा हुई मेरे इश्यारों पे तू खुदको अब चले दे एक दूजे के बाहों में जिसमों को घुले दे बूंधों के इस मासम में जिसमों को धुले दे बूंधों को दिरे दिरे होटों पे खुले दे वो अफिस के डॉल इंटिरियर्स वो साड सा अम्बयूंस I think I need a change और उसके लिए मुझे क्रेटेव बसन की help की जरूरत है I'll be glad if you can help me Why not? आपको किस तरिके के डिजाइन्स पसंद है? Modern, classic एसे कोई पर्टिकुलर टेस्ट नहीं है मेरा जो आप सजेस्स करेंगी, so I can go for it I think you should go for mixture of both थोड़ा सा modern, थोड़ा सा classic आपको काम कीचे, मुझे अपने आफिस की लियाओस मेल कर दीचे So meanwhile I'll create few nice designs and I'll show it to you अगर उसमें सी कुछ अच्छा लगता तो you choose it Superb, I think this will work So, uh, हम next Monday मेले, further discussion के लिए Next Monday sounds good for me That's great आजाओ कैसी लग रही हूँ, अगो किती सुंदर दिस्थेस्टू अब, आई, साड़ी कैसी पेनी खूब जान अरे, नमस्से, नमस्से शन्नो, शन्नो की तर है गुड़ी पड़वाए न, तयार दो अब, आप बैठे न जाट, कितने सब टाइम पे आयो, कैसी लगे मैं अच्छी लगे अप आई न, बैठे, मैं, मैं चाय बना के लिए नहीं, नहीं, रहाने दीजे बैंजी अब तो इस घर का पानी भी हमार लिए जहर है, शन्नो, सवान ब्या करो, चलो, अभी क्या हुआ पापा, सब ठीक है क्या हुआ भाई साम जिस आदमी से तु सच्चा प्यार करती है न, उसकी सच्चाई ये इनको भी दिखाऊ बता बेटा नहीं, नहीं कुछ, कुछ गरत फैमी हुई है मेरा बच्चा सेथ ऐसा नहीं कर सकता नहीं, कोई गरत फैमी नहीं हुई है आपका बेटा मेरी बेटी के साथ एक साल से प्यार का नाटक कर रहा है और साथ मैं इस लड़की के साथ चक्कर चला रहा है अभी तो और भी फोटोग्राफ थी लेकिन वो इतनी वाहियात और वालगर थी कि मुझे दिखाने में शर्माती इसलिए लाए नहीं मैं पापा, हो सकता नहीं ये फेक हो बेटा, मुझे मालूम था तुम मेरी बातों पे विश्वास नहीं करोगी इसलिए मैंने एक प्रोफेशनल डेटेक्टिव हायर करके ये फोटोग्राफ किछवाई है सिट को पता है इसके बारे में नहीं, वो तो अभी भुला भाला बेचारा होटल में लगा होगा चाहता तो मैं अकेला ही उसका बैंड बजा देता लेकिन वो इतना चेशोरा किसम का आदमी है कि कोई भी कहानी बना कर तुम्हें सुना देता इसलिए मैं डारे पास आया हूँ देखे भाई सब से मैं मैं जानते हूँ आप प्लीज मत बुली बीच में हम बाप बेटी इसकी इसको सॉल्व कर लेंगे चलो बेटा नई पापा आप अलोग लेट मी हेंडल इस मिटा पाप बोला ना लेट मी हेंडल इस बाई सब चलो क्या है ये सद्ट क्या है यह आई डूंट बिलीब दिस मेरा से इतना नीचे नहीं गिर सकता पर पर इन दस्वीरों का क्या करूं मैं तुम पिशले किने साथ से उस रड़की के साथ हो जवाब दो सेड मैं कुछ पूछी हूं जवाब दो मुझसे बहुत बड़ी गल्ती होगी शन्नो मुझे माफ कर दो तुमेसा कैसे कर सकते हो लव डियो यह यह दिखा तुम्रे मुझे दिखा तुम्रे मुझे दिस्ट यह एट यू जब तोड़ना ही था सबने दिल क्यों बनाया रबने कोई ना मिला जिसका दिल तूटा ही ना हो जग में कोई ना मिला जिसका दिल तूटा ही ना हो जग में तुझसे दूर रासता हो गया तो सफर ही सजा हो गया लम्हों से क्या शिकायत करे हम वक्त ही खफा हो गया किसको बताए अब किसे समझाए दर्द दिलों के अब किसको दिखाए तुम जेना कोई मजपूरियां मिलने लगी है जो दूरियां दिलने तो ये चाहा नहीं फिर किसने है दी मन्जूरियां शन्यों कपूर अंकल हम दोनों की शादी करना चाहते हैं बट आ नो तट यू लफ सेट अशीश तुम अच्छे लड़कियो इस इस जैट कि मैं उसे एकनी जल्दी नहीं भुला सकती आई नीट सम टाइब पर क्या तो मुंसे माफ नहीं कर सकती नहीं तुम्हारी ब्लेट कहा है तुम्हारी ब्लेट कहा है खाना नहीं खाने वाली हो तुम नहीं चलो आज हम दोनों साथ-साथ एक प्लेट पर खाना खाते हैं चलो मुझे नहीं खाना है आप आप खाईे रहे असे का करते इसका खाणा को मुझे भूख नहीं आप खाई मेरा तिल अब भी नहीं मांद रहा है कुछ तो गडबड है क्या गडबड है क्या बात कर रही है तु अरे बच्चा है हो गई होगी जवानी के जोश्में घलती सबी से होती है मैं अपने बच्चे को अच्छे से जानती हूँ इतनी इच हरकत नहीं कर सकता वो फिर वोई बात हर क्यों बाल की खाल उधेड रही है जा मेरे लिए पानी लिया मालते बक्तर गोना है दारावर कितनी बेल बजा रहा है अब खड़ा गया है उदर भूत के बाफिक बाबा क्या कर रहे हैं बाबा मंगेश दादा और जनिफर बावी की रोड एक्सिडेंट में मौत हो गई क्या है स्चाड़ा आए गयक आध के लिए बूस्टारी लिए वारा प्रूदी ही तरहा है। कर दो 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 कि अब आपका आशिर्वाद लेनी आए हैं कौन बाबा किसका बाबा यहां कोई बाबा नहीं रहता आपको घलत अडिस दिया गया है मेरा बेटा मर चुका है अरे भाई जेनिफर का चर्च में फिनरल आपको पता है कि नहीं हाँ आज शाम पांच बजे सेंटेट्यू चर्च में नड़ करणी मैं जेनिफर के फिनरल में जाना चाहता हूं तू आएगा मेरे साथ साथे अरु शूर शायद यही एक आखरी मौका है मेरे बेटे और मेरे भाई से माफी मागने का कर दो आएगा मेरे यही हाँ जाएगा मेरे देए बेट शूर शुर को पता है प्ले Σ Ricky बाल मैं लोड़ी पुर्ष का लोड़ी। प्लेश्ट विलिवी झाल मैं लोर्टी प्लिवी तो जब शोल रस्ते इंपीस कर दोर झाल चलो साथे, सब लोग निकल गए, अब हमें भी चलना चाहिए, चलो मैं बंगेश का खाधर I understand your pain Mr Sati, we have both lost our children बंगेश का खाधर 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 बंगेश के साथ सब जूड़ था सीथ, तू क्यों और मैं आज भी शन्नों से प्यार करता हूं अरे सीथ ए सीथ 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 कहा जा रहा है तू ए सीथ सीथ, रुको क्या हो क्या रहा है इस गर में और रोको उसे और देख क्या रहे हो अब गर छोड़के जा रहा है वो कौन था वो तेरे रिस्था किसी का खून किया था उसने किसी के घर जाके चोरी खी थी उसने क्या किया क्या था मेरे बच्चे ने जो आप उसे इतनी नफरत करते थे वाह आज तो आप बड़े खोश होंगे ने मिस्टर साथ है क्योंकि इस दुनिया में आपका सबसे बड़ा दुश्मन आप नहीं रहा और आपका दूसरा बेटा भी आपको छोड़कर चला गया है वाह कॉंग्रास मिस्टर साथ है ये केस भी आप जीत कहीं सिद और शन्नो एक दूसरे से अलग हुए है कॉंग्रास मिस्टर साथ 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 है कॉंग्रास मिस्टरास मैं कहीं लेट तो नहीं होई बहुत ज्यादा जिस्ट किडिंग क्या लोगी कुछ नहीं तुम कुछ कहना चाहते थे ना हुआ वो स्वाथी मैं सोच रहा था कि मैं कपूर अंकल से क्या दूं कि मैं शन्नों के साथ चादी नहीं कर सकता पर क्यों तुम दोने इक दूसरे को बच्पन से जानते हो पसंद भी करते हो यूर राइट कॉमल अमरिता शन्नो और मैं बच्पन के दोस्त हैं और एक दूसरे के साथ हर बात शेयर करते हैं इसलिए मैं जानता हूँ कि शन्नो आज भी सिट से प्यार करती है और मैं भी किसी और को चाहने लगा हूँ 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 है कोई एक स्वीट सिंपल क्रेटिव गल तो प्रॉब्लम क्या है यही जानने के लिए तो तुम्हें बुला है मतलब स्वाथी वह अगर मैं तुमसे कहूं के मैं तुम्हें चाहने लगा और अपनी सारी जिंदिगी तुम्हारे साथ कुजारना चाहता हूँ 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 तुम्हें कोई प्रॉब्लम तो नहीं होगी हाई अम्रिटा है अशिश यह तो मिसी वक मेरे खर पर आ सकते हो हाँ पर क्या हुआ वो सब मैं तुम्हे बार में बताऊंगी प्लीस अभी जल्दी आजाओ फाइन आम कमिंग क्या हुआ अम्रिटा का फोन था उसने अपने घर पे बुलाया जल्दी लेट्स गो ओके खालूं खाओ ओ आपी के लिए तो काटा है इस वक्त कौन होगा साब आशीश सर आए वे हैं आये तो क्या भेजो यार अंदर उनको जी सर आब आई आशीश बतर अंदर आजा पुत्तर वाँ क्यों गड़े बड़ा चुप चुप लग रहा है क्या हो गया क्या हो बिटा सब ठीक है ना हाई रबबा यह क्या हाल बना लिये तुने पुतर मैं आर बार आपको कह दी थी कि अमरिता को वापस ले आओ आप आर बार यही कह दे थे कि शादी में तो चोटी मोटी बात ही चलती रहती है इसाब ठीक हो जाएगा देगो ना उशराबी ने मेरी बच्ची को क्या हाल कर दिया हाथ बाँ तोड़की उसको वापस भीज़ दिया अए मेरी बच्ची अब क्या करोगे आप जुपचाप कड़े रहोगे ना ठीक है लेकिन मैं जूप नहीं रहूंगी नहीं रहूंगी मैं जूप मैं उसने हमारा प्यार देखा है ना लेकिन आज मैं उसको पज़ाबियों की नफरत दिखाऊंगी नहीं रहूंगी मैं जूप चल मुरी बच्ची तुचल अंदर मैं दुखते हूं तुझे कौन रोगता है चल तुप क्या हो यह मेरे बच्ची को कि एक बार गलती कर चुका हो पुतर दुबारा नहीं करना जाता तुम और शन्नो तुम बच्च्च के साथ ही रहे हो खुश रहोगे बेटा शादी करके अंगल मैं आपके जजबातों की कद्र करता हूं पर सच यह है के शन्नो आज भी सिट को प्यार करती है और मुझे भी लगता है के हमें सिट को एक और मौका देना चाहिए कि आखे रूंकी जिन्दगी का सवाल है कि साथे साप आप चिवो मुझे इनको मैंने बुलाए है कि अम्रिथा का केस यह लड़ेंगे बाबा इससे देख रहे हैं आप मेरी बड़ी बहन इसके पती ने इसका जीना हराम कर दिया हर दिन कोई नहीं डिमांड कुछ पैसों के लिए क्या हाल बना दिया इसका और पाप आप आप हमेशा कहते हो ना कि लड़का पंजाबी होना चाहिए खांदानी होना चाहिए इतनी छोड़ी से बाद आपको क्यों नहीं समझ में आती कि किसी का मराठी या पंजाबी होना खुर्शियों की गैरेंटी नहीं देता बस पुत्तर बस मुझे अपनी गलती का एसास हो गया है मैं नहीं चाहता कि जिस तरह मेरी गलती की वज़े से मेरी अमरिता की जिंदगी बरबाद हुई उस तरह तेरी जिंदगी भी बरबाद हो सिड बहुत अच्छा बच्चा है बेटे तो उससे ब्या करना चाहती है हमें कोई इतराज नहीं है और वो जो सविता और सेट की फोटो का ड्रामा था वो सब एक जूट था मैंने और साथे साबने मिलके प्लानी की थी तुम्हें अलग करने की तू उससे शादी कर ले बेटा बाबा क्या ये बात सच है अब आप दूनों हमार साथ ऐसा कैसे कर सकते हूँ सुक्लमाजर गलती हो गया मेरा बेटा मैं मेरे एक बेटे को खोई चुका हूँ दूसरे को नहीं खोना चाहता सिठ घर चुड़के चला गया है पता नहीं कहा किस हाल में मैं उसे बहुत प्यार करता हूँ बेटा तू तू जाके उसे ढूड़ा फिर तू दोनों जो कहोगे वो हम करने के लिए दे यार अब तो एक की रास्ता है बाबा लेकिन वो भी तो इमाले गए हैं ना कोई ने हम ना बाबा जी की फोटो के आगे हाथ जोड़ते हैं ज़रूर कुछ ना कुछ होगा आओ आओ जी सलाँ अब आप कई साहरा है बाबा कोई रास्ता दिखाओ ना कहां डूंडें सिटको कहां जाएं टीवी पर फोटो दे ये टीवी से कुछ होने वाला नहीं है जाओ रेडियो सुनो चमतकार बाबा फोटो से बोल पड़े अरे बेखुफो मैं तुम्हारे पीछे खड़ा हूँ अब बाबा इधर आज ही आया हिमाले से आते ही पता चला मेरी बेटी परेशान है चल कर आगया हमें जयो बाबा जयो बाबा अरे ज्ञान गुरू को फोन करो मैं अपने सिदात को अच्छी ताहसे जानता हूँ वह ग्यान गुरू के रेडियो पर प्रोग्राम सुन रहा होगा इस शो की हमारी अगली कॉल लग चुकी है देखते हैं वो कॉलर कौन है लग गया मेरा फोन हेलो हलो ग्यान गुरू मैं अशिश बात कर रहा हूं मेरा दोस्त सिधार्द घर चोड़कर चला गया है और वो आपके शो का बहुत बड़ा फैन है और आम शॉर जहां भी होगा इस वक्त आपका शो तो जरूर सुन रहा होगा बस उस तक एक बात पहुंचानी है आपके शो के जरीए बोलो अशिश क्या कहना चाते हो तुम सिधार्द से सिध मैं जानता हूं तुम मुझे सुन पा रहे हो तुम्हें बहुत बड़ी गलत फैमी हुई है मैं और शन्नो सिर्फ अच्छे दोस्त हैं हमारे बीच में और कुछ भी नहीं है इन फैक मैं तो मैं तो स्वाती से प्या कहां चला गया तु तुझे हमारा जरा भी ख्याल नहीं आया रहा है एक मिनिट देख सिध मुझे पता है तुमारी अवाज सुन रहा है हां बहुत नाटक हो गया तेरा अब जल्दी से वापिस घर आ जा और और यह जो सवीता वाला केस है ना मुझे पता है वो सा फेक है ओ अर तुझे क्या लगता है कि मैं तुझे जून नहीं पाँगी टास्त वेट मुझे पता है सिद कहा है हम कहां बताओ र्य मदा ना भाव क्या खा रहा है कहा है वो सेनी चलो자를 जाओ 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 खुश रहो चले एक मिनिट है हलो बाबा हाँ स्वाधी कहा है तू बाबा में आशिश के साथ हूं साथे और कपूर अंकल भी हमारे साथ है सिक्का पता चल गया का है वो सेवियो बाहर चुहू ठीक है मैं वही पहुंचता हूँ किदर अरे भाई का सिदा सिदा आगे तो आगे आगे तो हाँ यह चलो यह कि अ कर दो प्रोब्लम से भागने से प्रोब्लम सोर्म नहीं होती अगर आप किसी को चाते हो तो उसको पाने के लिए लड़ो और इतनी असानी सोसे जाने मत दो और क्या कह रहे थे तुम ही तुसे कि तुम मुझे दुनिया नहीं घुमा सकते हो मुझे बड़ी गाड़ियां नहीं दे सकते हो किसी और के साथ मरसेडीज में बैटने सच्छा मैं तुम्हारे साथ आटो में गुणू इतनी छोटी सी बात तुमको समझ में नहीं आती मैं तुम्हें वो जिन्दगी नहीं दे सकता शन्नो जो आशीश दे सकता है अगर तुम्हारे साथ जिन्दगी बिताने की सोचता भी हूँ तो आई बाबा दूर हो जाते हैं क्या करूं कहां जाओं किस किस से लड़ू मैं बेठा तुझे कहीं जाने की जुरुत नहीं बाबा आई हाँ मेरे बिटे तू हमारे साथ ही रहेगा और शन्नु भी लेकिन हाँ घर का बॉस महीं रहूँगा याद रहें शन्नो शन्नो तू घाबरुनो को सभाड़ा हम दोनों मा बेटी मिलकर इनकी खूब क्लास लेंगे हाई रभा इतनी जल्दी मेरी बेटी पराई हो गई फार्टिंग इस बेरी पेनफुल है अप फार्टिंग में आंटी अटी पार्टिंग इस पेन अरे यार अंग्रेजी में कोई हाथ नहीं पकड़ सकता अँ थैंक्यू अब मेरे आद की छोडो ये सुचो इसका आद कॉन पकड़ेगा उसकी चिंता मत करो उसके लिए लड़की ढूंड लिया है साड़े साभ प्लीज इफ यू डूंट माइंड नाड करणी या या नमस्कार नमस्कार नाड करणी साभ देखिये मैं तो मानता हूँ कि बच्चो की खोशी में ही माबाप की खोशी है इसलिए आपकी इजासत हो तो मैं स्वाती का हाथ आशिश के हाथ में देना चाहता हूँ साठे सब आपने हमेशा मेरी स्वाथी को आपने बच्ची की तरह समझाए थैंक यू वेरी मच काश मेरे भी माबाप होते तो शायद मेरे भी हाथ पीले हो जाते यू ब्रिलियेंट सर जदो नच दिये दे सीधू पता लेके मुंडे तक देने सीटा उते बैबैके जदो नच दिये दे सीधू पता लेके मुंडे तक देने सीटा उते बैबैके जदो घिले तेरा लक जाटी घिल दी नई आख हिल्ले तेरा लाक, साठी हिल्ले दी नई आख पाटी विचेक तुयों लगें फिट सोनिये तेरा ठुम का, तेरा ठुम का, तेरा ठुम का सुपर हिट सोनिये तेरा ठुम का सुपर हिट सोनिये तेरा ठुम का सुपर हिट सोनिये बल्ले जवानी बाला साल आगया अदी मारकी में नच दी हगा, ये फ्लोर थे फुचा ले आगया बल्ले जवानी बाला साल आगया बल्ले बल्ले एज मानी वाड़ा साल आ गया तू मानी या ना मानू ओ चोदुनी दा चन तेरे मुखडेनू है जुमदा जाद लगे दून चन डीजे फाड़ी के बटनू उच्ची कर दिन दा वाली अमदा तेरी अखियाँ दिलिकर भीके डोल दे सपीकर अज्ज सानूमी पिला दे लिटल विट सोनिये तेरा टूमका, तेरा टूमका, सुपर हिट सोनिये